आपका अपना चंदर इंडिया एवन न्यूज जो रखे आपको एवन रामाय राम भद्राय राम चंद्राय वेद से रगुनाथाय नाथाय सीताय पतिय नमह स्री राम लला भगवान के भारत माता के सर्यू माता के जै जै सीता राम राम उत्सो के आज के स्कारिक्रम के मुख्य थिते दुनिया के सबसे लोक्प्रिय राजनेता भारत के मान्य प्रधान मंत्री आधनिया स्री नरेंद्र मोधी जे रास्तिय स्वयम सिवक संग के मान्य सरसंग चालक सर्दे डॉक्टर मोहन भागवत जी प्रदेश की मान्य राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पटेल जी सिराम जनभोमी तीर्त छेत्र न्यास के अध्यक्स पूजय महांत निर्त गोपाल दास जी सिराम जनभोमी तीर्त छेत्र न्यास के अध्यक्स पूजय स्वामी गोविंद देवग्री जी महा सचिव सम्माने सी चंपत राय जी देश के कोने कोने से यहां पर पधारे पूजय संत जन अपने अपने छेत्र के नेत्रत्त देने वाले सभी उपस्तित महानुभाव रामज सो के इस पावन पर्व के असर पर आधनिय प्रधान मंत्री जी का मैं आप सब की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ और इनंदन करता हूँ इस उसर पर पधारे रास्तिय स्यम सिवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवज जी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ प्रवुरामलला के भव्य विव्य और नभ्य धा में बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई पांच सो वर्सों के लंबे अंतराल के उप्रांथ आज के इस सर्चिर्प्रतिक्सित मौके पर अंतरमन में भावनें कुछ ऐसी हैं क्योंने ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलना है मन भावुक है भाव विवोर है भाव विवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज इस एतिहासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग से राम जन भूमी की और आ रहा है हर मन में राम नाम है हर आख हरस और संतोस के आँसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुड़ा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए है आज रगु नंदन रागो रामलला हमारे हिर्दे के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर बिराज रहे हैं आज हर रामभक्त के हिर्दे में प्रसनता है गर्व है और संतोज के भाव है आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दी बतीत हो गई दर्जनों पीडियां अधुरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तो प्रतिक्सा और संगर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जन्भू में संभूत अबिश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य के जनमस्थली पर मंदिर निर्माण के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्दतिसें उपर उठकर के राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वसुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा परफुलित है, इस बात से कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्ध के लिए, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंदर मोदी जी का हिर्दै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई, अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्विधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं, और लौकिक छवी है हमारे प्रभु की बिल्कुल वेसे ही जैसे तुलसी दासजी ने कहा, कि नवा कंज लोचन, कंज मुख, कर कंज पद कंजारुनम धन्य है वज सिल्पी, जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है बिचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच, मुझे पूज संतों और अपनी गुरु परंपरा का पुर्णे स्मरण हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू में उक्तिक्यवक में अपनी आहुती दे चुकी है उनकी पावन इसमिर्तियों को मैं यहां पर कोटी-कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विस्वास की परिक्सा का काल रहा बलकि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए रास्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धू हुआ है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्षित नौविवान को देख अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे है और उससे भी बड़ भागी हैं वो जिनोंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे हैं जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिध होती रही चोटिल होती रही किंतुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है और भारतिय समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखे पुरी दुनिया अयोध्या के वैभाव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने कौतुर है आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभाव उतर आया है दिख रहा है यह धर्मनगरी विश्व की सांस्कृतिक राजधानी की रूप में प्रतिष्ठित हो रही है पुरा विश्व दिब्ब्य और भब्य योध्या का साकसातकार कर रहा है आज जी सुन्योची त्यम्ती ब्रकति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है वह प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सक्ते और दूर दरिस्ता के बिना संभव नहीं था कुछ और से पहले एक कल्पना से परे था कि योध्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या आयुस्मान अयोध्या स्वच्च अयोध्या सक्सम अयोध्या सुरम्य अयोध्या सुगम्य अयोध्या दिव्य अयोध्या और भव्य अयोध्या की रूपे पुन्रद्धार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहाँ पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी, नया घाट, गुपतार घाट, ब्रम्म कुंड, भरत कुंड, सूरज कुंड, विभिन्न कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेण परंपरा की कल्चर मैपिंग कराई जा रही है, राम बंगमन पत पर रामेण वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भौश्यकी जर्रतों को देखते हुए आधनिक पैमाने के अनसार सभी नगरिये सुपधाएं भी विक्सित हो रही है इस मोक्सदाइनी नगरि को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पूरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों, संतों, प्रेटकों, सोधार्तियों जिग्यास्चियों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और से अग्रसर किया जा रहा है यह एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है, यह उस विश्वास की विजय है, जिसे सत्यमेव जैते की रूप में भारत के राजचिन्द मेंगिकार किया गया है यह लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है, भारत के गौरव की पुनरप्रतिष्टा है अयोध्या का दिव्य दिपउचसो, नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है और स्रीराम लिश्वास की पुनरप्रतिष्टा का समारो사를 भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को समरस की एक अविव्यक्ति सिद्द कर रहा है सिर्वाम जन्वोई मंदिर की अस्थापना भारत के सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक उनुस्थान है यह राष्ट मंदिर है निसंदे सिर्वाम लिला विग्रह की प्रांट प्रतिश्था राष्ट ये गौरव का एक एध्यासिक आउसर है निश्चिंत रहिए पर वो राम की किरपा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कुएं बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़़ा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अब इतो यहां दिपोट्सो रामोट्सो और यहां की गलियों में सिर्वाम नाम स संकिर्टन से यहां की गलियां गुंजाए मान होंगी क्योंकि अवद पुरी का मैं रामलला का बिराजना रामराज्य की स्थापना की उद्गोशना भी है रामराज्य बैठे तिर लोका हरसित भये गये सब सोका रामराज्य भेदभाव रहित समरत समाज का दियोतक है और हमारे सश्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जनभुमी मंदिर के स्वपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों अभियंताओं सिल्पियों और सिराम जनभुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादिकारियों को हिर्दै से धन्यबाद पुना आप सभी को राम लला के विराजने की इस एथियासिक पूर्ण घड़ी की बधाई आदरिय प्रधान मंत्री जी आदरिय सरसंग चालक जी माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महानुभाओं का में एक बार फिर से हिर्दै से स्वागत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरोजों ने लिया था उसकी सिद्धी की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चर्णों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और पर कोट कोटी वधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बाने को बिराम देता हूं जैजै सीताराम